दोस्तों किसी भी देश का इंफ्रस्रक्चर बहुत इंपॉर्टन है उसके प्रोग्रेस को प्रोपेल करने के लिए और फ्यूचर डवलप्मेंट पॉसिबिलिटी सेट करने के लिए especially logistics infrastructure transport has a very vital role in any country's economic development and growth तो आज हम बात करेंगे भारत के infrastructure development के बारे में और देखेंगे कि जो capital investment हुआ है या होने वाला है वो कितना असरदार है गुजारिश आप से यही होगी कि इस वीडियो को end तक देखें क्योंकि इस वीडियो के थुरू आप बहुत ही important information गेन करने वाले हैं और इस वीडियो में आपको थोड़ा खटा थोड़ा मीठा का स्वाद आएगा जो आप अपने स्वाद नसार अपना opinion comment में जरूर बताईएगा दोस्तों infrastructure development crucial है इंडिया 2047 vision को अचीव करने के लिए जो की 40 trillion economy का target है और इंडिया को developing economy से develop economy में reclassify करने के लिए इंडियन गवर्मेंट ने इसके लिए various schemes और policies डबलप की हैं जैसे national infrastructure pipeline और PM गदी शक्ती master plan इंडियन बजट 2023-2024 में इंडियन गवर्मेंट ने infrastructure sector में increased spending के ज़रूर पे ज़्यादा जोर दिया है अपना infrastructure spending को nearly triple करते हुए 3.3% of GDP कर दिया है compared to its spending in 2019 and 2020 लेकिन दोस्तों बात यहां पर यह आती है कि यह सब प्रयास कितना प्रभावी है और हम कैसे ensure कर सकते हैं infrastructure projects की quality और safety को बहतर बनाने में तो चलिए हम भारत के multi-model logistics infrastructure के transportation system का review करते हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं एक disclaimer देना चाहूँगा कि इस video में कोई political agenda या political narrative नहीं है मैं किसी भी political party को support नहीं करता हूँ सरकार किसी की भी हो हमें neutral होकर चीज़ों को देखना और समझना होगा क्योंकि logistic infrastructure को build करने में आप मैं और हर एक इंसान जो tax pay करता है उसका पैसा लगा है तो ये हमारा हग बनता है कि हम जाने की हमारे देश का infrastructure कैसा है राइट तो चलिए शुरू करते हैं 28 जून 24 एक cab driver रबेश कुमार दिल्ली टर्मिनल वर्न पर यात्रों का इंतियार कर रहे थे तबी भारी बारेश के बीच डिपाचा एरिया का छत का एक हिस्सा उन पर गिर जाता है और रमेश कुमार की आन चली जाती है 27 जून 24 ठीक एक दिन पहले मद्य प्रदेश के जेबलपुर में डमुना एरपोर्ट पर टर्मिनल की छत गिर कर एक सरकारी अधिकारी की कार पर गिरी और गाड़ी चकना चूर हो जाती है और इसी तर्मिनल का उधगाटन 10 मान 24 को पियमोदी ने किया था मत्रव में तीन साल पहले ही बनी पानी की तंकी गिरने से दो महिलाओं की अपनी जबानी पड़ी थी और जिस आयोध्याओं को हम स्मांट नगरी बनाने की बात कर रहे हैं उसने पहली ही बारिश में आयोध्या की विकास की सारी पोल खोल दी है और वाटर लॉगिंग का बहुत बड़ा कंसर्ण बन गया है और अठारा सो करोड में बना राम मंदिर जिसके उद्गाटन को अभी छे मैने भी नहीं बीते हैं पहली ही बारिश में राम मंदिर की छक टपकने लगती है गुरगाओं जिसे हम दुबई और सिंगापूर से कंपेर करते हैं बट यहां की नाले दुबई या सिंगापूर वाली फिलिंग तो बिलकुल भी नहीं दे रहे हैं और वहीं बिहार में पिछले 15 दिनों में साथ ब्रिजस गिरने से यह स्टेट टॉप लिस्ट में आ गया है सत्रा सो दस करोड में बना सुल्तान गंज अभगवानी ब्रिज कुछ सेकेंड में गर जाता है वह भी सिर्फ 15 महिने के अंदर 500 कड़ो में बना बैंगलरू T2 टर्मिनल लीक हो जाता है दिली से वारनसी जारी वंदे भारत एक्स्पेट ट्रेन में यात्रा कर रहे यात्री उस समय हरान रहे गए जब ट्रेन की छट से पानी टपकने लगा दोस्तों कैप्टल एक्स्पेंडिचर में इंफराच्चर की सेफटी का बहुत ध्यान रखा जाता है तो आप बताईए हीमिल लाइफ की क्या कीमत है शायद कुछ भी नहीं आप घर से निकलते हैं लेकिन ये आप नहीं कह सकते कि आप सुरक्षित वापस घर आ पाएंगे क्योंकि हो सकता है कि कोई होडिंग आपके उपर गर जाए एरपोर्ट की छट आपके उपर गर जाए या ब्रिज आपके पहरों तले से खिसक जाए आप ये वीडियो देखिए और आप बताईए कि आपको क्या लगता है हमारे इंफ्रस्रक्षर के बारे में प्लीज कॉमेंट में बताईएगा यहां भी मैं कोई पॉलिटिकल एजेंडा क्रेट नहीं कर रहा हूँ बस मैं बात कर रहा हूँ कि जो situation create हुई है एक ही सवाल मन में आता है और इन 8500 से लोगों के बीच हुई थी यह समझना आपको बहुत जरूरी है कि कहां है इतना बड़ा लूप होल जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखेगा आप सभी को पता होगा कि गवर्मेंट प्रोजेक्स की बेटिंग के थुरू टेंडर रिलीस किया जाता है जिसमें बहुत सारे कॉंट्राक्टर्स अपना प्रोपोजल समिट करते है ईलवन कॉंट्राक्ट तेक्नीक की फॉर्म में एलवन तेकनीक का मतलब होता है कि जो कॉंट्राक्टर deposal प्रोपोजल समिट करेगा उसको कॉंट्राक्ट मिल जाएगा Governing Body उस कॉंट्राक्टर को सलग करती है जिसने lowest commercial यानि की low price पे tender समिट किया था और सबसे बड़ा प्राब्लम L1 Contract Technique से ही स्टार्ट होता है क्योंकि इन Contractors List में ऐसे भी Contractors होते हैं जिनका उस पर्टिक्लर इंडर्स्री में कोई experience नहीं होता फिर भी प्रपोजल बिट करते हैं और सम्टाइम्स वो बीडिंग जीत भी जाते हैं जिसका अंजाम क्या होता है वो आपको कोलकता का बिवेका नन फ्लाइवर बताएगा 165 करोर के बजर के साथ बिवेका नन फ्लाइवर का एक अंडर कंस्रक्शन पार्ट लोगों के पर गिर जाता है और 28 लोग जाते हैं और ना जाने कितने लोग घायल हुए थे लेकिन जो कंपनी इसे कंस्ट्रक्श कर रही थी IVRCL उसके ओपरेशन डिरेक्टर AG की मूर्ती से पूछा गया कि ये क्यों हुआ तो उनका अंसर था लेकिन जब प्रॉपर इंडिस्री के बाद पता चला कि IVRCL की ही गलती थी क्योंकि साथ साल पहले उन्होंने कांट्राक्ट जीतने के लिए सबसे कम बिट समिट करा था कंपनी ने हर लेबल पर कॉस्ट बचाने की कोशिश करी थी जिसकी बज़ा से ये फ्लायोवर गिर गया था वहीं गुजरात का मौरवी का शान के लाए जाने बाला केबल ब्रिज 30 अक्टूबर 2022 को कलाप्स हो गया था जिसकी बज़ा से 141 लोगों की जिए थी मेंटिनेंस एंड रिपेर का कॉन्ट्राक किसके पास गया था ओरेबा गुरूप के पास जो अजन्ता मनुफाक्ट्रिंग प्राविट लिमिटेड का हिस्सा है और बज़ेट फिक्स हुआ था 2 करोड आपने अजन्ता वचेस का नाम सुनाई होगा जिहां ये वहीं हैं LED बल्ब्स, लाइट्स, कैल्कुलेटर के साथ-साथ घड़िया और तूथपेस का मैनुफाक्ट्रिंग करते हैं और सुप्राइजिंगली ओरेबा गुरूप ये कॉन्ट्राक्ट दे देती है थर्ड पार्टी यानि देप्रकाश सलुशन को जो कि एक लोकल इंडिविज्विजुल कॉन्ट्राक्टर था So as a matter of fact और इबा गुरूप के पास कोई experience नहीं था ब्रिज को रिपेर करने में They were in two different manufacturing of products कई contracts ऐसी companies को दे जाते हैं जिनके पास ना तो qualification होता है और ना ही कोई experience फिर भी contract उनको मिल जाता है और यहीं सबसे बड़ा problem है Elven contract technique method में Companies contract को win करने के लिए Lewis commercial code करती है और governing body को यह matter नहीं करता कि contractor का previous experience या फिर sample work की quality कैसी थी In fact Central Vigilance Commission जो address करती है governmental corruption को उसने अपनी report में खुद बताया कि Elven contract technique method की वज़ा से कई projects fail हो जाते हैं June 2022 को प्रधान मंत्री मोदी जी ने प्रगिती मजान corridor project का inaugurate किया था Almost 19 months में complete हो जाता है प्रधान मंत्री ने कहा कि एक शांद्रा टनल इतने कम टाइम में बन गया था और बोला गया था कि हर साल 55 करोर रुपए ये बचाएगी इतने कम समय में इस integrated तांजीट corridor को तैयार करना जराभी आसान नहीं था टनल के अंदर हवा बनाए रखने के लिए automatic ventilation system, पानी की निकासी के लिए automatic pump set, power backup, camera और public announcement system जैसे सुबधाएं दी गई थी पर दो साल के बाद क्या हुआ ये clip देखिए बस एक monsoon सब पोल खुल गए मतलब 920 करोर का ये project is of no use और इसी monsoon ने बिहार के भी weak infrastructure को सबके सामने ला दिया 10 bridges सिर्फ 15 दिन में गर जाते हैं Ariria, East Champaran, Kishan Gunj, Madhubani, Mujappar Phur, Saran और सिवान में तो 4 bridges सिर्फ एक ही दिन में गर जाते हैं और वहीं भागलपुर में 1710 करोर का bridge crash हो जाता है वो भी 14 महिने में इन सारे example से bridge के collapse होने के सभी aspect चाहे वो lack of maintenance हो overloading हो, aging infrastructure हो lack of supervision हो या design flaws के weak part को depict करता है लेकिन ये सारे factors एक main region से connected है और वो है corruption प्रक्यूर्वन प्रॉसेस में corruption से inferior materials और unqualified contractors का use होता है जो bridge की integrity को compromise करता है जब album method यूज होगा तो poor construction quality होगा ही वहाँ सारा game कम पैसे में ज्यादा मुनाफ़ा कमाने का है और यहाँ पे government की सोच में कोई corruption नहीं है don't get me wrong here अगर foreign investors चाहिए और आपको geopolitics summit करवाना हो दुबारा world cup करवाना हो दुबारा तो आपको infrastructure तो build करना ही पड़ेगा 100% sure about it लेकिन contract bidding system में एक बहुत बड़ा loophole है और इसके execution का बहुत बड़ा हिस्सा corrupt है और इन सब bridge collapse होने का जो repercussion ये होता है कि काफी लोग अपनी जिन्देग हो देते है और दूसी तरफ से अगर देखा जाए यानि कि आम जिन्ता को tax तो pay करना पड़ता है जब ये construct होता है और जब ये गिर जाता है तो फिर से extra load हमारे ही उपर आता है tax के रूप में अब ऐसा नहीं है कि government इसको change करने के लिए कोशिस नहीं कर रही है नरेन मोदी government ने अपने public procurement policy में significant reforms एनाउंस किया है revised guidance के according L1 या lease cost selection method अब bidder select करने का अखेला tending format नहीं होगा बलकि alternative procurement method जैसे की quality come cost based QCBS को भी include किया जाएगा project execute करने के लिए तो कहने का मतलब यह हुआ कि L1 system में bidder is selected solely based on the lowest cost committed to completing the work और bidder के technical score को कोई भी विटेज नहीं दिया जाता था वही QCBS technical score को consider करेगी लेकिन यहाँ पे एक challenge है competent authority decide करेगी किस project में QCBS पे focus किया जाएगा इसका मतलब है कि competent authority है वही decide करेगी उनके पास multiple projects आते हैं तो वह किसी particular project में कह सकती है कि यहाँ पे QCBS नहीं लगेगा यह depend करता है उनके selection process में जिसका मतलब यह होता है कि traditional L1 system को replace नहीं किया गया है बलकि यह कुछ cases में use किया जाएगा दोजा 21 में competent authority ने यह भी कहा था कि यह नया system QCBS बस उन contractors के लिए है जिनकी value 10 crore से कम है फिर तो इस नहीं system में भी contractor का कोई भी criteria evaluate और auditor किया नहीं जाएगा जो उनके मन में आएगा वही करेंगे इन सम्में से the most important question निकल के आता है who is responsible who has to be accountable for this crisis and public safety in my opinion in some crisis होने का एक बड़ा रीजन यह है कि safety audits का सही से नहीं होना चाहे वो new constructions हो या फिर maintenance का हमारे देश में कोई भी एक governing body नहीं है जो safety audits के लिए जिम्मेदार हो जब भी कोई छत, flyover या underpass गर जाता है तो हमें पता ही नहीं होता है कि हम किसको responsibility दें the blame shifts from one party to another दिल्ली की airport roof के pillars में corrosion था जिसकी वज़ा से वो गिरा लेकिन जब aviation minister के पास पूछा गया कि यह क्यों हुआ same standard answer investigation चल रही है जो टेकनिकल आसपेक्ट जो फोरेंसिक या security आसपेक्ट जो देखते हैं building का वो सब अपने रिपोर्ट देंगे तो उसके हिसाब से हम ना और यही चीज हमने गुज़ात के case में भी देखा कि जब मौरवी bridge collapse हुआ था तो municipal authority को पता चला कि यह bridge खोल दिया गया था बिना किसी clearance certificate के अब लोगों के गुस्से को ठंडा करने के लिए नौ लोग को rest कर लिया गया था including ticketing clerk and team security guard को क्योंकि उन्होंने धंग से भीड को regulate नहीं किया था पर top management में किसी ने भी जिम्मेदारी नहीं ली in fact कुछ हफ़ते पहले गुज़ात high court ने गुज़ा सरकार से सवाल पूछा था कि special investigation team form होने के बाद आपको एक action taken report समिट करनी थी पर ऐसा नहीं हुआ state high court ने government से ये भी पूछा रहे यही बता दो इसके लिए जिम्मेदार कौन है तो अब ये सोचो जब high court को नहीं पता state court को नहीं पता तो आप और हमें क्या पता होगा प्रगिदी मिदान टेनल के फेन होने के बाद public workers department PWD ने ये कहा कि ये गलती L&D कंपनी की है क्योंकि project में कई serious technical glitches थे design भी appropriate नहीं था और उन पे fine लगा दिया गया तो सवाल यहां पर यह होता है कि technical और design का audit किस ने किया था और approval किस ने दिया था उसके बाद L&D ने counter claim डाल दिया सरकार पर 500 क्रोड का तो यह अब दंगल पूरा चलेगा कोर्ट में की गलती किस की है लेकिन दोस्तों इन गलतियों से हर वो इनसान की जाती रहेगी जो डेली hustlers हैं जो सुबह 9 बजे निकलता है और शाम के 8-10 बजे घर वापस आता है कभी भी आपने सुना है कि कोई politician या कोई पुझी पती अंडर पास में या फेफ फ्लावेवर से गिरके उस पॉट हो गई हो कभी नहीं असा होता है एक दिन की बारिश में दिल्ली पुरी तरह से बंध हो जाती है जबकि इंडिया मेटरलोजिकल डिपार्ट्पन ने इनफॉर्म किया था हेवी टू, वेरी हेवी रेनफॉल के बारे में लेकिन सरकार ने धंग से प्रेपेशन भी नहीं किया था दिल्ली हाइकोट ने भी situation को प्रेडिक्ट किया था हो गया रूलिंग पार्टी आप और बीजेपी के बीच जिसमें दोनों ने फ्लेट के लिए एक दोसे को जिम्मेदा ठहराया किसकी responsibility है, कौन accountable है, कौन किस चीज़ को control कर रहा है कुछ नहीं पता डिल्ली में लगब 4,000 किलोमेटर का storm water drains है जो कि अलग-अलग art authorities के control में है अब मैं जब बात कर रहा हूं कि डिल्ली में storm water drains का management इतना complex है तो वही हाल सडको और bridges के cases में आता है यहाँ पे भी अलग-अलग departments और organization इन infrastructure को manage करते है railway bridge ये Indian railway manage करती है national highway के bridges इसका प्रबंधन national highway authority of India करती है border area के bridges इसका ध्यान border roads of organization करती है BRO state highway के bridges ये public works department PWD द्वारा manage किया जाता है अब इतने सारे विभाग, अलग-अलग सडको और bridges की देखरे कर रहे होते है तो लोगों को ये समझदा बड़ा मुश्किल हो जाता है कि कौन सा department किस बुद्धे के लिए जिम्मेदार है जब public out of control या anger show करती है तो सरकार कुछ लोगों को fire कर देती है और फिर arrest कर लेती है जो कि ground level staff होते है लेकिन top level पे blame game बस चलता रहता और कुछ नहीं और दोस्तों ये crisis अभी होना start नहीं हुआ है 2014 के पहले भी हो रहा था आज भी हो रहा है और आगे भी होता रहेगा जब तक कोई structural reformation नहीं होता है हमारे selection system में दोस्तों सरकार किसी की भी हो इससे फर्क नहीं पड़ता है हम choose करते हैं ruling party को हम vote देते हैं तो किसी भी party को target करना बुद्धी हिंता होगी मुद्ध यहाँ पर यह है कि आम इनसान tax pay करता है आम इनसान का ही पैसा इन सारे constructions में लगता है और भी आम इनसान की जाती है तो यह important है कि हम जाने कि कैसा है हमारा infrastructure अगर इसके solution की बात की जाए तो of course vendor selection और audit system को robust करने की जरुवत है और इसी के साथ साथ एक ऐसी committee form करने की जरुवत है जो सारी civil authorities को control कर सके under the same roof I hope आप समझ पाए होंगे मिले बात को बस दोसों आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो informative लगी हो तो like, subscribe और बिल आइकों को प्रेस कर ले आप मुझसे Instagram, Facebook और LinkedIn पर भी जोड़ सकते हैं मिलूँगा आप से next video में तब तक लिए बढ़ो को नमस्कार, छोड़ो को प्यार